हेलो दोस्तों, मैं हूं Tushar Sahu and welcome to my channel. आज इस वीडियो में आपको मैं बहुत लेटेस्ट चीज़ बताने वाला हूं भाई, तो वीडियो को आप आखिर तक देखिएगा। ये है हमारे पास मैं Mahindra Bolero B6 variant, जो कि बेस वेरिएंट गाड़ी कहलाती है, और ये अभी जस्ट हमारे पास शोरूम से उठकर यहाँ पर आई हुई है और प्रॉपर इसके अंदर सारी लेटेस्ट accessories इंस्टॉल करेंगे और इसे बनाएंगे एकदम टॉप वेरिएंट गाड़ी में। तो अभी आप देख सकते हैं फ्रंट साइड में आप इसका लुक, फॉग लैंप्स कंपनी ने आपको नहीं दिए हैं। इंफोटेनमेंट सिस्टम की बात करें तो वो भी इस गाड़ी के अंदर नहीं है। एक्सटीरियर accessories भी नहीं ली। तो अभी सारी चीज़ें एक्सटीरियर एसेसरी, इंटीरियर accessories सब कुछ इंस्टॉलेशन आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ स्टेप बाय स्टेप। तो अभी आप देख सकते हैं ये हमारी एकदम सादी सिंपल गाड़ी है जो कि शोरूम से उठकर आकर अभी यहाँ पर इंदौर सीट कवर में लगी है और यहाँ पर अभी सारी एसेसरी इंस्टॉलेशन होना चालू हो गया है। इंटीरियर की बात करेंगे तो देखिए इसमें आपको कंपनी ने कोई भी स्टीरियो सिस्टम लगा के नहीं दिया है। हम लोग यहाँ पर लगाएंगे नाइन इंच का Android stereo system, steering wheel covers, floor lamination, leather seat covers, वो भी बकेट वाले, रियर कैमरा। तो ये हुआ हमारा इंटीरियर जो कि इसके अंदर हम लोग करने वाले। साथ में इस गाड़ी के अंदर भाई आपको सेंट्रल लॉकिंग भी नहीं मिलता है, तो हम लोग इसके अंदर सेंट्रल लॉक लगाएंगे, वो भी फ्लिप की वाला। तो एकदम लेटेस्ट चीज़ इसमें लग रही है भाई, तो वीडियो को आप आखिरी तक देखिएगा, सारा इंस्टॉलेशन आपको इसमें मिलने वाला। चलिए अब इस गाड़ी में क्या-क्या चीज़ें लगने वाली वो आपको बता रहा हूँ। तो जे बी एल के चार इंच के दो स्पीकर जो कि फ्रंट साइड में लगेंगे। एम आर पी आप देख लो भाई, इसका उन्नीस सौ अप्रॉक्स है, तो आप देख सकते हैं जे बी एल के हैं और बढ़िया क्वालिटी के हैं। तो ये फ्रंट साइड में हम लोग इंस्टॉल करने वाले। रियर कैमरा फुल एच डी वाला जो कि एल ई डी लाइट के साथ में आता है, नाइट विजन है, ये भी हम लोग रियर साइड में इंस्टॉल करेंगे। तो आप देख सकते हैं ब्लैक कलर का बॉक्स है और ये देख सकते हैं एल ई डी इसके अंदर मिल जाती। तो इसका इंस्टॉलेशन भी होगा और इसका व्यू जो हमको वीडियो देखने को मिलेगा वो हमारे नाइन इंच के डिस्प्ले के साथ में। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये है हमारा एकॉन कंपनी का नाइन इंच का फुल एंड्रॉयड स्टोर सिस्टम जो कि इस गाड़ी के अंदर अभी हम लोग इंस्टॉल करने वाले हैं। ब्लैक कलर का है, पीछे में फ्रेम लगा हुआ है, बोलेरो का दो हज़ार बीस मॉडल के लिए प्रॉपर आता है। और इंस्टॉल करने के बाद मैं आपको ये भी बताऊंगा कि भाई जो एसी कंट्रोल्स बटन्स है उसको इस्तेमाल करने में कोई भी दिक्कत नहीं जाती है और जो हमारे एसी विंड है उसमें भी एयर फ्लो बढ़िया होता है। कपलर्स इसके अंदर डाल दिए हैं, कपलर टू कपलर फिटिंग करेंगे, वायरिंग्स कट नहीं होगी, आपकी कंपनी की वारंटी लैप्स नहीं होगी। तो सारा काम प्रॉपर किया जाता है भाई, एकदम कपलर टू कपलर। तो देखिए ये जो हमारे कपलर्स है इससे हम लोग डायरेक्ट कनेक्ट करेंगे हमारे एंड्रॉइड स्टोर सिस्टम को और इसका इंस्टॉलेशन करेंगे। चलिए नेक्स्ट थिंग बताएंगे। मैंने जैसे कहा था इसमें भाई आपको मिलता नहीं है सेंट्रल लॉकिंग, तो आरडी कंपनी का सेंट्रल लॉकिंग लगाएंगे। वन ईयर की वारंटी आरडी कंपनी आपको इस किट के ऊपर दे देती है, तो ये भी आपको मिल जाएगा। सॉरी, थ्री ईयर की वारंटी आपको आरडी कंपनी देगी इस पर, तो ये मिल जाएगा। इसके अंदर रिमोट मिल जाएगा और रिमोट को भी हम लोग बनाएंगे भाई फ्लिप की वाला, तो बढ़िया चीज़ है, ये भी आप देख सकते हैं। तो इसका इंस्टॉलेशन भी आपको बताऊंगा। पांचों डोर में गन लगाएंगे। अगर आप शोरूम से सेंट्रल लॉक किट लगवाते हैं तो वो सिर्फ चार डोर्स में गन लगा के देते हैं, पांचवा जो डोर है उसमें गन लगा के नहीं देते। आफ्टर मार्केट पांच डोर्स के अंदर गन हम लोग लगाते हैं भाई। तो आप देखो पांचों डोर आपके एक रिमोट से लॉक और अनलॉक हो गए। इस गाड़ी के अंदर आपको भाई मैनुअल विंडो मिलती है और हम लोग यहाँ पर आरडी कंपनी का पावर विंडो लगाने वाले। ये कंसोल किट है भाई। कंसोल किट का जो एमआरपी चार हज़ार आठ सौ है और जो इसके साथ में चार कैची आती है उसका एमआरपी अलग है भाई। आप लोगों को कन्फ्यूज़न हो जाता है कि चार हज़ार आठ सौ रुपये में पावर विंडो मिल जाता है बोलेरो का, ऐसा नहीं है, दोनों के प्राइस अलग होते हैं। ये हमारा ब्लैक कलर का है, ग्रे कलर की इसमें आपको ब्लैक एंड ग्रे कॉम्बिनेशन मिल जाएगा। और ये देखिए बटन है, आरडी का लोगो मिलेगा। और ये जो मैं बता रहा था ये होती है भाई कैची, जिसे हम लोग मोटर कहते हैं, हाइड्रोलिक मोटर होती है और ये सारे गेटों में इंस्टॉल होती है। तो इसका प्राइस अलग होता है और दोनों किट को मिलाकर भाई आरडी कंपनी का पावर विंडो किट बनता है। चलिए वक्त ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते, फटाफट हम लोग यहाँ पर देखते हैं। तो देखिए जो सेंट्रल लॉकिंग है हमारा, जो गन है यहाँ पर इंस्टॉल हो रही है, जो पांचों डोर है उसके अंदर गन का इंस्टॉलेशन करेंगे, प्रॉपर है, ये आप देख सकते हैं प्रॉपरली यहाँ पर इसका इंस्टॉलेशन किया जा रहा है। नीचे में ये जो मैनुअल है ये वाली कैची को निकाल कर इसमें लगाएंगे भाई हम लोग पावर विंडो वाली कैची, तो वो भी इंस्टॉलेशन मैं आपको बताऊंगा। और भाई ये जो बी फोर वेरिएंट गाड़ी है बहुत मस्त गाड़ी है, कम पैसे में आपको गाड़ी मिल जाती है और आफ्टर मार्केट accessories डालकर अपनी पसंद की आप इसे टॉप वेरिएंट बना सकते हैं। तो बिल्कुल यदि बोलेरो गाड़ी खरीदने का आपका मन कर रहा है तो बेस वेरिएंट खरीदीजिए और अपनी पसंद की सारी accessories मार्केट से डलवा लीजिए, वो भी कम दाम में। ये देखिए इसके साथ में फ्लिप की वाला आपको ये की तो मिलती है, लेकिन इसमें सेंटर लॉकिंग नहीं है, मतलब रिमोट नहीं है। तो हम लोग फ्लिप की वाला एक अलग से ही रिमोट की बनाएंगे और वो भी इसका इस्तेमाल करेंगे। चलिए अभी हम लोग ये जो काम इसमें कर रहे हैं, जो हमारी आ, गन है उसकी जो रॉड है उसको लगा के आप देख सकते हैं प्रॉपरली जो है वर्क करेंगी। कपलर टू कपलर फिटिंग करेंगे, सारी वायरिंग अंडरग्राउंड करेंगे और इसको मैं आपको चला के भी बताने वाला हूँ किस तरीके से वर्क करेगा। यहाँ आप देखिए ये हमारे पावर विंडो के कपलर्स हैं जो कि आरडी कंपनी आपको प्रोवाइड करती है किट के साथ में। तो वायर्स वगैरह आपको अलग से लेने की ज़रूरत नहीं, सारा किट वायर्स सब कुछ आपको मिल जाता है कंपनी के किट बॉक्स में। तो ये सारी अंडरग्राउंड अंडरग्राउंड वायरिंग तो हम लोगों ने कर दी है। अभी हम लोग यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर देखिए लेफ़्ट वाले जो डोर है उसमें भी ये हमारा सेंटर लॉकिंग जो गन है इंस्टॉल हो रही। तो सारा इंस्टॉलेशन वन बाय वन सभी डोर्स में अभी होने वाला है। दो डोर्स का मैंने आपको बता दिया है। प्रॉपर इंस्टॉलेशन आपको रियर साइड का डोर का बताऊंगा भाई।
जो कि शोरूम से आपको नहीं मिलता है। ये बताना चाहूँगा, शोरूम वाले चार डोर्स की गन लगा देते हैं और रियर साइड का जो गेट है उसको आपको खुद को हाथ से चालू और बंद करना पड़ता है, लेकिन हम लोग इसमें भी गन लगाने वाले हैं। आगे बढ़ते हैं और अभी मैं आपको बताने वाला हूँ रियर साइड का पूरा सेंट्रल लॉकिंग का इंस्टॉलेशन। तो यहाँ आप देख सकते हैं ये हमारी गन है। गन को इंस्टॉल करने के लिए अभी ड्रिल से हमने होल किया है और स्क्रू की मदद से इसको हम लोग टाइट कर देंगे। तो देखिए जो हमारी गन है यहाँ पर प्रॉपरली यहाँ पर इंस्टॉल हो जाएगी। इसके बाद में हमारी जो गन के साथ में रॉड आती है उस रॉड को हम लोग कनेक्ट करेंगे। रॉड को कनेक्ट करने के बाद में इस वायर का कनेक्शन देंगे और हमारा सेंटर लॉकिंग वर्क करने लगेगा। सेंटर लॉकिंग जो वर्क करता है वो रिले की मदद से करता है। जो इसके साथ में रिले आता है वो बताता है कि सारे डोर्स को ओपन करना है, लॉक करना है, अनलॉक करना है, तो वो वो काम करता है। अभी यहाँ पर आप देख सकते हैं ये हमारी जो गन है यहाँ पर इंस्टॉल होगी प्रॉपरली, आप देख सकते हैं अप डाउन अप डाउन ये कर रही हैं। अब ये इसके साथ में जो प्लेट आती हैं, सपोर्टिंग प्लेट रहती हैं, इसका भी हम लोग ड्रिल की मदद से टाइट करेंगे ताकि ये प्रॉपरली फिक्स हो जाए और कभी भी फ्यूचर में आपको ये प्रॉब्लम ना दे। तो गन का इंस्टॉलेशन करना बहुत ज़रूरी होता है और अच्छे से इंस्टॉलेशन करेंगे तो फिर कभी ये प्रॉब्लम नहीं करेंगे। एक बार इंस्टॉल कर लिया गन फिर आपको प्रॉपर फिर कभी परेशान नहीं करेंगी। तो ये चीज़ आपको आफ्टर मार्केट आप बिल्कुल इंस्टॉल करवा सकते हैं। अभी आप देख सकते हैं हमारी जो प्लेट है वो भी यहाँ पर लग गई है, गन जो है वो भी हम लोग ने इंस्टॉल कर दिया है। अब हमारा जो नेक्स्ट स्टेप है वो है भाई इस गन को रॉड की मदद से अटैच करना ताकि हमारा सेंट्रल लॉक वर्क करने लगे। तो वायर्स आप देख सकते हैं कपलर टू कपलर होते हैं, कोई वायरिंग कटती नहीं और पूरी नई वायरिंग इसके अंदर डलती है। ये आप देख सकते हैं हमारे पास में रॉड है, रॉड का मेज़रमेंट लेकर इसे यहाँ पर इंस्टॉल किया जाएगा और स्क्रू की मदद से इसको टाइट किया जाएगा। और ये सारी चीज़ आपको सेंट्रल लॉकिंग किट के अंदर मिलती है। तो ये आप देख सकते हैं इसका यहाँ पर इंस्टॉलेशन हो जाएगा और हमारा जो रियर साइड का जो डोर है उसका इंस्टॉलेशन यहाँ पर कंप्लीट हो जाएगा। तो यहाँ पर आप देखो भाई ये स्क्रू से हम लोग ने इसको टाइट कर लिया। अभी आपको चला के बताता हूँ। तो ये देखिए जो मैनुअल है अब ये हो जाएगा हमारा सेंट्रल लॉक की के थ्रू, जो रिमोट के थ्रू अब आपका वर्क करने का। तो जो मोटर है ये काम करती है भाई अप डाउन अप डाउन और यही लॉक और अनलॉक करती है। चलिए सेंट्रल लॉकिंग का तो मैंने आपको बता ही दिया। अब बात करेंगे हम लोग पावर विंडो की। तो पावर विंडो आरडी कंपनी का लगा रहे हैं, चारों डोर्स में लगाएंगे, फ्रंट साइड का, रियर साइड का राइट जो डोर है उसका मैं बताऊंगा आपको। सेम एज it is सभी डोर्स का किया जाता है। पूरा इंस्टॉलेशन देखना है आपको तो डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक शेयर किया है जिसमें महिंद्रा बोलेरो का पूरा पावर विंडो का इंस्टॉलेशन ट्यूटोरियल मैंने बना के डाला है। वहाँ पर आप देख सकते हैं कि वायरिंग कैसे की जाती है और किस तरीके से कैची का इंस्टॉलेशन किया जाता है, तो वहाँ से जानकारी आपको मिल जाएगी। अभी मैं आपको बताऊँगा रियर साइड का राइट डोर का इंस्टॉलेशन। तो आप देख सकते हैं जो हमारी इसकी मैनुअल कैंची थी, सारे स्क्रू को लूज़ करने के बाद में इसमें से हम लोग निकालेंगे ये पुरानी वाली कैंची जो कि आपको देखने को मिलेगी और उसकी जगह पर लगाएंगे ये हमारे हाथ में जो कैंची है हाइड्रोलिक उससे, और इसके बाद में इसका सारा कनेक्शन करेंगे। तो ये सब कुछ मैं आपको अभी बताने वाला हूँ। बोलेरो उसके ऊपर लिखा हुआ है, आप देख सकते हैं प्रॉपर बोलेरो के लिए मिलता है ये, तो ये ज़रूर देखिए आप कि इसके ऊपर बोलेरो लिखा हुआ है कि नहीं कैंची के ऊपर। तो आपको अभी मैं बताना चाहूँगा ये जो हमारे पास में ये मैनुअल कैंची थी जो कि कंपनी ने दी थी, और ये जिसके स्क्रू हम लोग खोल रहे हैं ये है हाइड्रोलिक कैंची जो कि इसके अंदर इंस्टॉल करेंगे और इसी की मदद से आपका पावर विंडो वर्क करेगा। तो अभी इसको ये देखिए इस तरीके से अंदर कैंची को डालना है और सिंपल है भाई, कोई दिक्कत नहीं है। जो इसके होल्स है उसमें आपके जो नट है स्क्रू है उसको ला कर टाइट करना होता है। तो देखिए ये यहाँ पर आपका आ गया चार नट, इसको टाइट कर देंगे और एक यहाँ पर निकलेगा नट, तो उसको भी हम लोग टाइट करेंगे। और भाई जो ग्लास है उसकी ग्लास है जो कैंची के ऊपर प्लेट है उसके ऊपर रखना होता है। तो आप देख सकते हैं ईजी इंस्टॉलेशन है, वायरिंग भी इसकी ईजी होती है, तो कोई दिक्कत नहीं है। आप भी अपनी बोलेरो गाड़ी के अंदर लगवा सकते हैं। आपके पास में पुरानी बोलेरो गाड़ी है, बेस वेरिएंट है और उसमें पावर विंडो लगवाना चाहते हैं तो बिल्कुल ईजिली है, आप लगवा सकते हैं। और आरडी कंपनी का यदि आपको पावर विंडो किट चाहिए तो बिल्कुल आप मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। यहाँ आप देखिए सारे स्क्रू को टाइट कर दिया। ये हमारा बटन है जो कि ड्राइवर साइड का है, चार कंट्रोल्स बटन्स आपको इधर मिल जाती है और सिंगल सिंगल बटन्स हर डोर्स के पास में लग जाएगी। तो सबके लिए अपना पर्सनल स्विच रहेगा जो कि अप डाउन आप कर सकते हैं। यहाँ आप देखो ये हमारा की यहाँ पर इंस्टॉल हो गया है। चलिए अभी मैं आपको बताता हूँ कि किस तरीके से ये वर्क करेगा। तो यहाँ आप देख पाएंगे ये जो हमारा ग्लास है, अब इस ग्लास को हमको टाइट करना है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है भाई, ये जो कैंची है उसके ऊपर प्रॉपर ग्लास को आपको इंस्टॉल करके फिर दो साइड से स्क्रू से टाइट करना पड़ता है ताकि ग्लास फिर निकले नहीं। तो आप यहाँ देख सकते हैं राइट साइड में हम लोगों ने स्क्रू की मदद से इसको टाइट कर दिया और एक लेफ़्ट साइड में हम लोग करेंगे और दोनों साइड में इसका इंस्टॉलेशन होने के बाद में, टाइट होने के बाद में ये ग्लास फिर अब निकलने वाला नहीं है। तो इस इस तरीके से पावर विंडो का इंस्टॉलेशन किया जाता है भाई बोलेरो गाड़ी के अंदर। तो ये आप देख सकते हैं दोनों स्क्रू को टाइट करके ये हमारा इंस्टॉलेशन कंप्लीट हो गया। यही काम सारे जो विंडो है, चारों विंडो उसमें होगा। तो आप देख सकते हैं रियर साइड का जो राइट डोर है उसके अंदर भी इंस्टॉलेशन हो गया, गन भी लग गई है, तो आप ये भी देख सकते हैं और इसका वायरिंग भी डल चुका है।
इसके अलावा मैं आपको बताना चाहूँगा जो हमारे लेफ़्ट साइड का, रियर साइड का लेफ़्ट डोर है उसमें भी गन लग गया है और साथ में हमारी जो हाइड्रोलिक कैची है वो भी लग गई है। ये फ्रंट साइड का लेफ़्ट डोर है उसके अंदर में भी ये हो गया और उसको पैक भी कर दिया है। बी फोर वेरिएंट देखिए बोलेरो बैजिंग आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती है। अब आपको पावर विंडो बताता हूँ। तो देखिए बटन को प्रेस करने पे, अप डाउन करने पे ये हमारा पावर विंडो वर्क करने लगा है। तो ये सारा इंस्टॉलेशन कपलर टू कपलर किया है, पूरी वायरिंग किट नई डाली है और कंपनी की जो वारंटी है वो उस वो सेव करके रखा है, मतलब कोई भी वायर्स को कट नहीं किया। आप देख सकते हैं ये आपको देखने को मिल रहा है ये ग्लास, यही होती है मोटर जो कि अप और डाउन करवाती है विंडो को। तो आप भी अपनी गाड़ी के अंदर बिल्कुल लगा सकते हैं। चलिए अभी हमारा जो बटन्स है वो भी यहाँ पर इंस्टॉल हो गई है। देखिए मैचिंग करता हुआ जो कलर है वो आपको मिल जाता है ब्लैक कलर का। यहाँ पर ड्राइवर साइड में चार बटन्स मिल जाती है, यहाँ से आप चारों विंडो को कंट्रोल कर सकते हैं। लेकिन टॉप वेरिएंट में ऐसा होता है, टॉप वेरिएंट में जो पीछे वाले पैसेंजर है उसके पास में ऑप्शन नहीं रहता है भाई, ड्राइवर को ही उसकी विंडो को ओपन और क्लोज़ करने का ऑप्शन मिलता है। लेकिन इसमें सबके पास में पर्सनल एक एक बटन रहती है जो कि अपने हिसाब से विंडोज़ को ओपन और क्लोज़ कर सकते हैं। ये देखिएगा लेफ़्ट साइड का जो डोर है उसमें भी बटन लग गई है, ड्रिल करके इसको बटन को इंस्टॉलेशन किया जाता है। तो ये सारा इंस्टॉलेशन हो गया। आप देखिए ड्राइवर साइड से ही मैं सारे के सारे जो ग्लासेस है उसको ऑपरेट कर रहा हूँ। तो आप देख सकते हैं ये हमारे जो ग्लासेस हैं यहाँ से ऑपरेट हो रहे हैं। इसका इंस्टॉलेशन हो गया भाई। अब आपको और ये हमारा जो रियर साइड का डोर है यहाँ पर इसका भी इंस्टॉलेशन हो गया। तो जैसे मैं आपको बताया था पैसेंजर भी अपने हिसाब से डोर को, विंडो को बंद और चालू कर सकते हैं। ये सारी जगह पे हमारा ये पावर विंडो भाई वर्क करने लगा है। इजी इंस्टॉलेशन है भाई। आपको यदि ये चाहिए तो बिल्कुल आप भी मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। ये इंस्टॉलेशन हो गया। अब आपको एकदम लेटेस्ट चीज़ बताने वाला हूँ, वो है भाई हमारा नाइन इंच का एंड्रॉयड स्टोर सिस्टम। इससे पहले भी हम लोग एंड्रॉयड स्टोर सिस्टम लगा गए, लगा चुके हैं। अभी भी इस गाड़ी के अंदर लगाएंगे नौ इंच का full touch Android store system. तो यहाँ आप देखिए नाइन इंच का है, ऊपर का एसी विंड आप देख सकते हैं अच्छे से हवा निकलेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। और जो भाई आप लोगों को कन्फ्यूज़न रहता है तो यहाँ देखिए कितना ज़्यादा स्पेस है भाई, नीचे से हाथ डाल के देखिए ईजिली आप ये बटन्स देखिए एसी बटन का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसमें कहीं भी दिक्कत नहीं जा रही है इसका यूज़ करने में। तो जो आप लोगों को कन्फ्यूज़न रहता है कि भाई हम लोग इसमें एसी कंट्रोल बटन कैसे यूज़ करेंगे, तो देखिए मैं आपको यूज़ करके बताया, ईजिली आप इसे यूज़ कर सकते हैं। नाइन इंच का हमारा एंड्रॉयड सिस्टम है, फुल टच है। चलिए इसको थोड़ा चला के बताता हूँ कि किस तरीके से वर्क करेगा। तो यहाँ पर आप देखिए होम बटन, ये सारा टच कैप्टिव टच मिलता है। यहाँ आप देखिए पूरे के पूरे ऑप्शन मिल जाते हैं, यूट्यूब, फेसबुक, व्हाट्सएप, जो भी चलाना है आप चलाइए। जिस तरीके से आपका एंड्रॉयड स्टोर सिस्टम काम करता है सेम एज it is ये ये भी एंड्रॉयड सिस्टम काम करेगा। ये देखिए गूगल क्रोम यहाँ से आप इस्तेमाल कर सकते हैं।
गूगल मैप वो भी इस्तेमाल कर सकते हैं। यूट्यूब चलाना है, यूट्यूब के वीडियो बढ़िया चलाइए, फुल एचडी क्वालिटी में चलाइए, वो भी बढ़िया। इसके अलावा आप देख सकते हैं प्ले स्टोर का ऑप्शन, गूगल मैप, जीपीएस इसके अंदर इनबिल्ट मिलता है, तो बढ़िया जहाँ भी जाना चाहते हो जीपीएस इस्तेमाल करो और चले जाओ। ब्लूटूथ की फैसिलिटी मिल जाती है, पेन ड्राइव आप लगा सकते हैं। हॉटस्पॉट की तरफ हॉटस्पॉट ऑन करके आप इसमें इंटरनेट का इस्तेमाल कर सकते हैं, तो पूरा काम करेगा। तो वाईफाई का इस्तेमाल भी आप इसमें कर सकते हैं। यहाँ आप देखिए रेडियो का सपोर्ट मिल जाता है, रेडियो भी आप इसमें काम काम कर सकते हैं। साथ में जो स्टीयरिंग व्हील कंट्रोल्स बटन्स रहती है बोलेरो गाड़ी की, यदि आप लगवाना चाहते हो तो उसके कंट्रोल्स भी आपको इस सिस्टम के साथ में अटैच करने का ऑप्शन मिल जाता है। इक्वलाइज़र इसका बहुत बढ़िया रहता है, जो कि साउंड आउटपुट बहुत बढ़िया देता है आपके स्पीकर्स में। तो ये कैप्टिव टच है, बहुत ही अच्छा टच है, नौ इंच का डिस्प्ले है। आपको यदि ये लगवाना हो तो बिल्कुल आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं, इसको चाहिए तो वो भी आपको मैं प्रोवाइड करवा दूंगा। यहाँ देख सकते हैं जो लेफ़्ट साइड में home button, back button, volume up down buttons आपको मिल जाती हैं, जो कि टच के साथ में आती हैं। प्ले स्टोर है, इससे आप कोई भी एप्लीकेशन डाउनलोड करके बढ़िया सा इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं। साथ में आप चाहो तो भाई कोई गेम वेम आप खेलना चाहो तो गेम भी इंस्टॉल कर लो एप्लीकेशन और वो उसका इस्तेमाल करो। आगे देखिएगा, इसमें मैं आपको जो रिवर्स पार्किंग कैमरा इंस्टॉल करने वाले हैं उसका व्यू भी बताऊंगा कि किस तरीके से इसमें आपको पार्किंग कैमरा का व्यू देखने को मिलेगा। अब जैसे कि मैंने बताया था JBL का जो चार इंच का स्पीकर है वो हम लोग ने यहाँ पर इंस्टॉल कर दिया, प्रॉपर कैप के साथ में इंस्टॉल किया है और इसका साउंड का जो क्वालिटी वो बहुत बढ़िया है। तो आगे देखिएगा इसका साउंड टेस्ट भी बताऊंगा कि जो चार इंच के दो स्पीकर और नौ इंच के दो स्पीकर जो हमने लगाए हैं उसका क्या साउंड क्वालिटी आपको देखने को मिलेगा। तो आप यहाँ देख सकते हैं नीचे में चार इंच के स्पीकर्स लगा दिए गए हैं और ये है भाई 450 वॉट का नौ इंच का एकदम लेटेस्ट JBL का स्पीकर जो कि वुडन बॉक्स के अंदर हम लोग अभी इंस्टॉल करने वाले हैं। इसका साउंड बहुत बढ़िया ज़बरदस्त होता है, आप चाहे तो बिल्कुल लगा सकते हैं नौ इंच का, और कम साउंड चाहिए तो आप लगा सकते हैं छः इंच का, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। आप चाहे तो उसके रियर साइड में जो कॉर्नर्स हैं वहाँ पर भी लगा सकते हैं। और इसका इंस्टॉलेशन हम लोग इस तरीके से करेंगे कि कभी आपको ये बॉक्स को निकाल के घर पे रखना रहे तो कपलर निकालिए और इसको उठा के आप अपने घर पे रख दीजिए। ये आप देख सकते हैं JBL है हमारा, प्रॉपर ओरिजिनल JBL है और इसका साउंड का क्वालिटी भी मैं आपको बताऊंगा। ये वुडन बॉक्स है, इसके अंदर दोनों स्पीकर को हम लोग कसेंगे, वायरिंग डालेंगे और स्टीरियो सिस्टम के साथ में कनेक्शन देंगे और उसके बाद में हमारा ये स्पीकर्स ऑन हो जाएंगे। तो ये सारा काम अभी चल रहा है, तो वीडियो को आप भाई आखिरी तक देखिएगा और भी नई नई चीज़ें अभी इस वीडियो में आपको देखने को मिलने वाली हैं। तो आप यहाँ देख सकते हैं हमारा जो काम है वो यहाँ पर हो रहा है। चार दोनों स्पीकर्स को यहाँ पर कस दिया गया है। JBL आपको यहाँ ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है, ट्विटर इनबिल्ट आता है और इसका बेस का क्वालिटी भी बहुत बढ़िया है भाई। तो अभी साउंड क्वालिटी भी आपको चेक कराने वाला हूँ। ये देखिए हमारा जो कैप है वो भी इसके साथ में मिल जाता है। तो ये एक बार चीज़ आप लगा लो, ब्रांडेड चीज़ आप कंपनी के लगवाते हो तो बार बार आपको देखने की ज़रूरत नहीं पड़ती। ये एक बार लगाने के बाद में आप चार, तीन चार साल तो आप बढ़िया इसको इस्तेमाल करो। JBL के साथ में ये देखिए जो कैप है ये भी आ जाती है और इस कैप को ऐसे फिक्स करने के लिए ग्लू भी आता है, JBL company देती है, तो वो साइड में लगा के इसको फिक्स किया जाता है। नई चीज़ है ये, आप देखिए साइड में ग्लू है, मैं आपको बताता हूँ किस तरीके से इसका इस्तेमाल किया जाता है। तो ये देखिए आपका जो JBL का स्पीकर है उसकी सेफ्टी के लिए भी ये चीज़ आपको भाई मिल जाती है, जो कि JBL company provide करती है। नौ इंच का 450 वाट बहुत ज़्यादा होता है भाई स्पीकर में, आपको लगवाना है तो बिल्कुल आप ये लगा सकते हैं। साथ में यदि आपको रियर साइड में बेस चाहिए तो बेस ट्यूब डलवा लो आप, आठ इंच, दस इंच और बारह इंच में आपको मिल जाती है। अभी हम लोगों ने एक जो वीडियो उसमें पाइनियर का बारह इंच का बेस ट्यूब डाला था। अब जो मैं आपको बताने वाला था ये जो ग्लू है ये मिलता है साइड में इस तरीके से लग जाता है आपके जो जाली है इसके ऊपर, और ये जाली से आपका जो स्पीकर है उसको प्रोटेक्शन मिल जाती है। तो बढ़िया चीज़ है। ये कपलर हम लोगों ने लगाया, कपलर टू कपलर कनेक्शन। ये येलो कलर का कपलर आपको दिख रहा है, इसको आप निकालेंगे तो आप ये जो वुडन बॉक्स है इसको निकाल के बाहर रख सकते हैं। तो ये काम बड़ा अच्छा है कि कभी आपको सामान वगैरह रखना है, स्पेस की कमी लग रही है, तो भाई कपलर को निकालो और पूरा बॉक्स बॉक्स निकाल के बाहर रख लो, और जब ज़रूरत पड़े तो वापस से कपलर में अटैच करो और वापस से इसको इंस्टॉल कर लो। तो ये सारा काम इतना बढ़िया किया जा रहा है कि कभी भी आपको फ्यूचर में इसमें कभी प्रॉब्लम नहीं जाएंगी। पूरी वायरिंग अंडरग्राउंड की है, कहीं भी आपको वायर्स देखने को नहीं मिलेंगे और सारा ओरिजिनल प्रोडक्ट डाल रहे हैं भाई। मार्केट के अंदर डुप्लीकेट प्रोडक्ट भी आता है तो उससे आप थोड़ा अवेयर रहिए, ओरिजिनल कंपनी का लगवाइए। तो कंपनी से आपको क्या वारंटी भी मिल जाती है और चीज़ भी आपकी लाइफ लॉन्ग हो जाती है। तो JBL इसके अंदर स्पीकर्स लगाए जा चुके हैं। अब मैं आपको बताने वाला हूँ इसका साउंड टेस्ट। तो भाई आप अपने कानों में लगा लीजिए इस हेडफोन और सुनिए इन स्पीकर का साउंड टेस्ट।
दोस्तों जैसे कि आपने अभी देखा है स्पीकर का जो साउंड है बहुत डिसेंट है, आप भी JBL prefer कर सकते हैं। अभी हम लोग यहाँ पर इंस्टॉल करने वाले हैं भाई रियर साइड में पार्किंग कैमरा। तो यहाँ पर ड्रिल किया जा रहा है और ड्रिल करने के बाद में कैमरा को इंस्टॉल करेंगे और उसका जो व्यू है आपको हमारा नाइन इंच के एंड्रॉयड सिस्टम में मिलने वाले हैं। तो प्रॉपर यहाँ पर इंस्टॉलेशन आपको देखने को मिलेगा। Full H D camera LED light के साथ में मिलता है। मतलब नाइट में यदि आप गाड़ी चलाते हैं और रिवर्स करते हैं तो उसकी लाइट ऑन हो जाती है और आपको पूरा व्यू देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पर देखिए ये हमारा छोटू सा कैमरा है, एच डी क्वालिटी का नाइट विज़न के साथ में आपको मिलेगा। ये देखिए एलईडी लाइट भी इसके ऑन हो चुके हैं। और चलिए अभी जो नाइन इंच का एंड्रॉयड जो सिस्टम है उसको, उसके अंदर भी आपको व्यू बताता हूँ। तो यहाँ देखिए फुल एच डी क्वालिटी में आपको ये व्यूज़ मिल जाता है इस कैमरे का। तो आप भी इस तरीके से लगा सकते हैं। यदि आपका बजट कम है तो आप मिरर डिस्प्ले लगा लीजिए जो कि मिडल मिरर में लगता है और इसमें आप रिवर्स पार्किंग कैमरा लगा के इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये चीज़ भाई आपको मिल जाती है बोलेरो गाड़ी के लिए। और कोई भी सामान यदि आपको बोलेरो गाड़ी से रिलेटेड चाहिए तो बिल्कुल आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में मैंने अपना कांटेक्ट नंबर शेयर किया है, आप मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज डाल सकते हैं और पूछ सकते हैं कि कौन सा सामान का क्या प्राइस है और क्या चीज़ आपके लिए बेहतर रहेगी। तो दोस्तों आज के लिए वीडियो में इतना है। उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। और भाई वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। मिलते हैं ऐसी नेक्स्ट वीडियो के साथ में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद, जय भारत।